हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब लोग? बढ़िया एकदम। पढ़ाई कैसे चल रही है? ओके, सो जैसा कि आपको पता है कि we have completed the topic. हम लोग ने लास्ट जो चैप्टर था which is nothing but a mathematical method, वो हम लोग ने कंप्लीट कर दिया है। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं next topic which is nothing but a chapter number 3, motion in a plane. Okay, so बहुत मजेदार टॉपिक होने वाला है, बहुत ही जबरदस्त टॉपिक होने वाला है। Okay, so hello everyone, my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, JR Tutorials में। ओके, चलो आ जाओ। सो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं chapter number 3 which is nothing but a motion in a plane. Okay, देखो Motion in a Plane में जाने से पहले हम लोग बात करेंगे मोशन की। ओके, यहां पे हम लोग बात करेंगे मोशन की और उसके पहले हम लोग बात करेंगे मोशन इन वन डायमेंशन की। सबसे पहले बात करेंगे मोशन इन वन डायमेंशन की, फिर बात करेंगे मोशन इन टू डायमेंशन की। और मोशन इन टू डायमेंशन के अंदर भी हमारे पास दो चीजें हैं, that is projectile motion and circular motion. Okay, तो हम लोग यहां पे एक्चुअल में, एक्चुअल में हम लोग यहां पे चार, चार मोशन देखने वाले हैं। सबसे पहला motion in one dimension that is one D, motion in two dimensional that is nothing but a plane motion, उसको ही हम लोग बोलते हैं Motion in a Plane, जो तुम्हारा चैप्टर का नाम है। And the third one is like two D के अंदर ही आता है प्रोजेक्टाइल मोशन और सर्कुलर मोशन। यहां पे देखना, याद रखना, 11th में हम लोग सर्कुलर मोशन उतना ज्यादा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि ट्वेल्थ में हमारे पास ऑलरेडी बहुत ज्यादा डिटेल में वो टॉपिक है। ट्वेल्थ में तुम्हारा पहला जो चैप्टर है that is the rotational dynamics, और वहां पे हम लोग सारा कंसेप्ट सीखने वाले हैं किसका? सर्कुलर मोशन का। तो यहां पे हम लोग बेसिक चीजें देखेंगे सर्कुलर मोशन की, ज्यादा डिटेल में नहीं जाने वाले हैं। ओके, तो स्टार्ट करें। So let us start with let us start with a motion in 1D। तो सब लोग अपना अपना पेन उठा लो, बुक उठा लो, बैठ जाओ एक जगह, वन शॉट में पूरा वीडियो देखना है। और ऑब्वियसली वीडियो पसंद आ गए तो ऑब्वियसली Like, share और चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो subscribe तो करना ही करना है, हाँ या ना? चलो, so let us start with a one dimensional motion. देखो वन डायमेंशनल मोशन क्या होता है? वन डायमेंशनल मोशन होता है जब कभी भी हम लोग बात करें motion in a straight line. Okay, मान लो कि एक मार्कर है। ओके, अब मार्कर तो ओरिजिनल मार्कर नहीं है, एक डिजिटल एक स्टाइलस है, एक पेन है। ये पेन को मैंने फेंका तो ये एक स्ट्रेट लाइन मोशन कर रहा है, वन डायमेंशनल मोशन कर रहा है। मतलब सिर्फ एक्स एक्सिस में या फिर सिर्फ वाई एक्सिस में या फिर सिर्फ जेड एक्सिस में, यही तीन एक्सिस में इसका बात हो रहा है। ओके, अब मोशन को समझने के लिए, ओके, मोशन को विजुअलाइज करने के लिए कुछ बेसिक, कुछ बेसिक क्वांटिटीज हैं जो हमको समझना पड़ेगा, तभी जाके हम मोशन को समझ पाएंगे, जो कि तुमको ऑलरेडी पता है। ओके, जैसे कि डिस्टेंस हो गया, डिस्प्लेसमेंट हो गया, वेलोसिटी हो गया, एक्सेलरेशन हो गया, ये सब जो क्वांटिटीज है ये मोशन को समझने के लिए बहुत ज्यादा हेल्प करती हैं। तो ये क्वांटिटीज क्या होती हैं वो हम लोग एक एक करके देखेंगे। तो सबसे पहला चीज देखेंगे हम लोग डिस्टेंस, जो कि तुमको ऑलरेडी पता है। देखो ये ऑलरेडी तुमने पढ़ लिया है, बचपन से पढ़ते आ रहे हो डिस्टेंस क्या होता है। ओके, तो अगर ये चीज को तुम लोग स्किप भी कर दोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो डिस्टेंस क्या होता है? डिस्टेंस होता है the actual path covered by the body. भाई जो एक्चुअल पाथ बॉडी कवर कर रही है that is nothing but a distance. मान लो कि कोई पर्सन है, ए से बी ऐसा गया, सो ये हो गया उसका डिस्टेंस, भाई इतना डिस्टेंस उसने ट्रैवल किया। मान लो कोई बॉडी है, कोई बॉडी है वो ए से बी ऐसा जाएगा तो ये हो जाएगा डिस्टेंस, ये हो जाएगा उसका डिस्टेंस।
The path. जो पाथ वो बॉडी ले रहा है वो उसका डिस्टेंस हो जाएगा, जो पाथ वो बॉडी ले रहा है वो उसका डिस्टेंस हो जाएगा। मान लो बॉडी ऐसा चल रहा है, फिर ऐसा घूम के ऐसा चला, ऐसा घूम के ऐसा चला, that is nothing but a distance, वो उसका डिस्टेंस है। मतलब जो भी बॉडी ने एक्चुअल पाथ कवर किया है वो उसका डिस्टेंस होगा, वो 2 किलोमीटर होगा, 4 किलोमीटर होगा, 5 किलोमीटर होगा, डजंट मैटर। ओके, क्लियर? और ऑलवेज रिमेंबर, हम किलोमीटर में मेजर नहीं करते, हालाँकि हम किलोमीटर में, अ, क्वेश्चन जरूर देखते हैं, बट हम, अम, यूनिट को एसआई में रखते हैं, that is nothing but a metre. तो यहाँ पे हम लोग अगर मेजर करेंगे तो इसको मेजर करेंगे हम लोग मीटर में, याद रखना। एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, एसआई यूनिट हो जाएगा इसका मीटर। ओके, डिस्टेंस है, लेंथ है एक तरह का, तो मीटर हो जाएगा। अब कहानी देखो, अब कहानी आती है डिस्प्लेसमेंट की। अब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को लेकर लोगों को कंफ्यूजन बहुत है। डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को लेकर समझो कि क्या एक्चुअल में होता है। ओके, ये सेम एग्जांपल लेते हैं कि मान लो भाई ए है, मान लो बी है, यहाँ से यहाँ जाना है, मान लो यहाँ से यहाँ जाना है, और मान लो यहाँ से यहाँ जाना है। We have three path, path number 1, path number 2 and path number 3। देखो, तो अगर मैं पाथ नंबर 1 से जा रहा हूँ तो दैट इज नथिंग बट वो एक पाथ है, मतलब वो एक डिस्टेंस है। पाथ नंबर 3 से जा रहा हूँ, मतलब नथिंग बट वो एक डिस्टेंस है। पाथ नंबर 2 से जा रहा हूँ, नथिंग बट वो डिस्टेंस है। अब बहुत लोग फटाक से बोलेंगे कि सर पाथ 2 डिस्टेंस नहीं है। ना ना ना, every path is a distance, every path is a distance. भाई 1 भी है, 2 भी है, 3 भी है और 4 भी है, हाँ या ना? बात समझ में आ रहा है? फिफ्थ भी है। जितना पाथ बनाना चाहो, every path is a distance, every path is a distance. But ध्यान से समझो, what is displacement? The shortest distance between two position. मतलब ये दोनों पोजीशन ए और बी जो है, इनके बीच में सबसे शॉर्टेस्ट जो पोजीशन था, that is nothing but a straight line. हर बार जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा वो लगभग स्ट्रेट लाइन होगा। अगर मैं अर्थ को फिलहाल के लिए बहुत बड़ा बॉडी कंसीडर करूँ, हाँ या ना? सो अगर हम लोग देखने जाएँ तो एक्चुअल में ए और बी के बीच में सबसे शॉर्टेस्ट पाथ कौन सा होगा? सबसे शॉर्टेस्ट पाथ होगा path number 2, the shortest path, that is path number 2। तो ये पाथ नंबर 2 को हम लोग क्या बोलेंगे? पाथ नंबर 2 को हम लोग बोलेंगे डिस्प्लेसमेंट। अब क्या वो डिस्टेंस नहीं है? वो डिस्टेंस है, ओके, वो डिस्टेंस है, बट सबसे छोटा डिस्टेंस है ना, सबसे छोटा डिस्टेंस है, इसलिए हम लोग उसको नाम दे देंगे, क्या नाम दे देंगे? डिस्प्लेसमेंट नाम दे देंगे। इसको मेजर किसमें करते हैं? सेम भाई एसआई यूनिट में ही इसको मेजर करते हैं, that is nothing but a metre. बस फर्क यह है कि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। ये क्या है? एक वेक्टर क्वांटिटी है। वेक्टर क्वांटिटी मतलब ये, अ, पार्टिकल के इनिशियल और पार्टिकल के फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करेगी। भाई पार्टिकल स्टार्ट कहाँ से कर रहा है, पार्टिकल एंड कहाँ पे कर रहा है। ओके, एक एग्जांपल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। मान लो कि एक सिंपल सा एग्जांपल है, मान लो कि एक बॉडी है यहाँ, लेट्स से बॉडी ए पोजीशन पे है, बॉडी देखा मार्कर गिर, मेरे हाथ से हमेशा मार्कर छूटता है, हमेशा, हर बार का ये, ओके, लिखते लिखते मार्कर गिर जाता है। चलो उठा लिया, चलो सो ए पे है बॉडी। अब बॉडी ए पे है, ध्यान से समझने की कोशिश करो। मान लो कि बॉडी यहाँ से यहाँ गई 4 मीटर।
बॉडी यहां से यहां गई 3 मीटर और वो पहुंच गई बी पोजीशन पे। कहां पहुंच गई? बी पोजीशन पे पहुंच गई। तो अगर मैं बात करूं डिस्टेंस की, अगर मैं बात करूं डिस्टेंस की, भाई वो डिस्टेंस कितना चला, तो डिस्टेंस कितना चला, यहां से यहां 4 मीटर, यहां से यहां 3 मीटर, 4 प्लस 3 कितना हो गया 7 मीटर, मतलब वो डिस्टेंस चला 7 metre. But what is the displacement? Nothing but a distance between final and initial position. भाई जो इनिशियल और फाइनल पोजीशन उनके बीच का डिस्टेंस। तो अगर इनके बीच का डिस्टेंस देखोगे तो वो ये है, this is nothing but a displacement. हाँ या ना, ये डिस्प्लेसमेंट है मेरा और ये मेरा डिस्प्लेसमेंट होगा। फाइनल मेरा बॉडी कहां पे था और इनिशियल मेरा, सॉरी फाइनल मेरा बॉडी कहां पे था और इनिशियल मेरा बॉडी कहां पे, ये मेरा इनिशियल हो गया और ये हो गया फाइनल, बराबर। अब इससे फर्क नहीं पड़ता कि वो कहां से घूम के आ रहा है, वो यहां से गया था यहां से गया था, कुछ फर्क नहीं पड़ता। अगर डिस्प्लेसमेंट की बात आती है तो मात्र सिर्फ इनिशियल देखो, फाइनल देखो और उनके बीच का सबसे छोटा डिस्टेंस देखो। तो सबसे छोटा डिस्टेंस क्या हो जाएगा मेरे ख्याल से 5 मीटर, हाँ या ना, ये ट्रिपलेट्स है, पाइथागोरस बनेगा यस और नो, तो ट्रिपलेट्स है तो ये 5 मीटर हो जाएगा डायरेक्टली, याद रखना 3 4 5 ट्रिपलेट्स बनते हैं। तो यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, जो डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 5 मीटर हो जाएगा। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का सबको समझ में आ गया डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? अब एक फटाक से ऑप्शन तुमको बताना है, तुमको बताना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। ओके, मैं ओरली बोल देता हूं, देखो distance can be a displacement, okay, displacement can be a distance. कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? फटाक से जाओ, वीडियो पॉज करो, कमेंट करो, तब जाके आगे वीडियो देखना। अगर यहां पे आंसर तुमने सही दे दिया है मतलब तुमने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट समझ लिया है। अगर नहीं दिया है तो वापस पीछे जाओ, वापस समझो और वापस आंसर दो। क्लियर, बात समझ में आ गई एवरीवन? चलो नेक्स्ट जो क्वांटिटी है that is nothing but a basic quantity जो कि हमको पता है, that is nothing but a speed. Okay, क्या होता है स्पीड, समझने की कोशिश करो। स्पीड क्या है? स्पीड कुछ नहीं है, the total distance covered by the body to the total time taken. Okay, मान लो एक बॉडी है, ये बॉडी चल रही है, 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 चल रही है। ओके, तो हम लोग बोलते हैं भाई मेरे सामने से बहुत तेज गाड़ी गई। अब वो तेज जो गाड़ी गई, वो तेज गाड़ी को स्पेसिफाई करने के लिए क्वांटिटी बनी हुई है कि वो कितनी तेज गई, तो उसको स्पेसिफाई करना है ना, उसको बताना है किसी को, हाँ या ना। जैसे हम लोग फोर्स को बताते हैं, भाई बहुत आ, बहुत जोर से लगा यार, तो जोर से लगा मतलब फोर्स को इंडिकेट कर रहे हैं। तो अगर कोई तेज तेज गई तो किसको बता रहे हैं हम लोग? बता रहे हैं स्पीड को। Okay, so what is speed? Speed is nothing but the total distance covered by the body to the total time taken, हाँ या ना। बात समझ में आ गई नहीं? भाई कितना डिस्टेंस उसने कवर किया है और वो डिस्टेंस कवर करने के लिए उसने कितना टाइम लिया है। मान लो एग्जांपल समझने की कोशिश करो कि अगर बॉडी ए यहां पे है, ये ए है और यहां से वो यहां पे ट्रैवल कर ली लेट्स से बी पे, तो इसका टोटल डिस्टेंस जो है मान लो एक्स है। अब ये टोटल डिस्टेंस इसने कितने टाइम में कवर किया है, मान लो टी टाइम में कवर किया है, तो स्पीड क्या ही बन जाएगा, स्पीड बन जाएगा that is x by t, the total distance cover by the total time taken. अब एक्चुअल में इसको हम लोग स्पीड नहीं बोलते, इसको हम लोग बोलते हैं एवरेज स्पीड। ओके, हम लोग कभी स्पीड कैलकुलेट ही नहीं करते, हम एवरेज स्पीड कैलकुलेट करते हैं। क्यों एवरेज स्पीड कैलकुलेट करते हैं? क्योंकि हो सकता है कि जब गाड़ी ट्रैवल हो रही हो या बॉडी ट्रैवल हो रही हो या कोई व्हीकल ट्रैवल हो रहा हो, तो यहाँ से यहाँ तक वो मान लो 50 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से होगा, यहाँ से यहाँ तक वो 60 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से होगा, यहाँ से वहाँ तक ये 70 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से होगा। हो सकता है ना उसका स्पीड वेरी करे, हाँ या ना? मतलब मान लो कि यहाँ से मैं आ, कोई आ, यहाँ से समझो मैं लद्दाख जा रहा हूँ, ओके, लद्दाख बहुत अच्छी जगह है, तो हम लोग लद्दाख जा रहे हैं, तो अब लद्दाख अगर हम लोग जा रहे हैं तो क्या कांस्टेंट स्पीड से जाएँगे ना? मान लो कि यहाँ से मैं निकला, भाई रोड खराब है, रोड खराब है, मेरा स्पीड स्लो है, हाईवे आ गया, हाईवे आ गया, बहुत अच्छा हाईवे है, स्पीड एकदम फास्ट है, ये सुनो, आगे सिटी है, सिटी है, बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ है, और वो इसलिए क्या हो जाएगा, स्पीड स्लो हो जाएगा। सो यहाँ से लद्दाख तक मेरा स्पीड हर बार चेंज हो रहा था, तो इसीलिए हम लोग किसी को बता नहीं सकते ना, तो उसको बताने के लिए हम लोग एवरेज टर्म यूज करेंगे कि भाई एवरेज क्या होगा, एवरेज स्पीड क्या होगा। सो एक्चुअल में यहाँ पे स्पीड ना डिफाइन करके हम लोग हमेशा डिफाइन करते हैं एवरेज स्पीड। ओके, हम लोग स्पीड ना डिफाइन करके हम लोग क्या डिफाइन करते हैं, एवरेज। भाई कितना भी स्पीड हो बीच में, बीच में कितना भी स्पीड हो, हमको उससे कोई लेना देना नहीं, हमको सिर्फ एक चीज याद रखना है, एवरेज स्पीड का फॉर्मूला एक ही होता है, that is total distance divide by total time taken. ऊपर क्या आ जाएगा टोटल डिस्टेंस और नीचे क्या आ जाएगा टोटल टाइम टेकन। यूनिट की बात करें तो इसको कैसे मेजर करते हैं, एसआई यूनिट की अगर हम लोग बात करें तो एसआई यूनिट हो जाता है इसका मीटर पर सेकेंड। एसआई यूनिट क्या हो जाता है, मीटर पर सेकेंड। ऊपर क्या है, डिस्टेंस है, डिस्टेंस बोले तो मीटर, नीचे क्या है, टाइम है, टाइम बोले तो सेकेंड। अगर डायमेंशन की बात करें तो डायमेंशन देखो क्या हो जाएगा, मीटर बोले तो एल वन एम जीरो और टी माइनस वन, हाँ या ना, तो ये हो गया उसका डायमेंशन। ओके, डायमेंशन याद रखा करो, देखो डायमेंशन बहुत काम की चीज है। आगे जैसे जैसे तुम लोग आगे आगे चैप्टर में बढ़ोगे ना, जैसे जैसे इलेवेंथ क्रॉस करके ट्वेल्थ में जाओगे ना, तब तुमको समझ में आएगा डायमेंशन कितना इंपॉर्टेंट है। इसीलिए बेसिक चीजें अभी से पकड़ना चालू कर दो, बेसिक चीजें दिमाग में फिट करना चालू कर दो। क्लियर बात समझ में आ गई? ओके, स्पीड। अब कहानी पे आ जाते हैं वेक्टर, वेक्टर बोल रहा हूं, वेलोसिटी। ओके, अब वेलोसिटी क्या होता है, देखो velocity nothing but a speed, nothing but a speed but with direction. हम लोग यहाँ पे अब डायरेक्शन की कहानी देते हैं, मतलब इनडायरेक्टली जो स्पीड है वो एक स्केलर क्वांटिटी है। हम लोग ने देखा था इसके पहले वाले चैप्टर में, अगर नहीं देखा है तो जाओ, पूरा का पूरा सीरीज अवेलेबल है। ओके, अब हम लोग क्या बात करेंगे, वेलोसिटी की बात करेंगे। भाई वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है, मतलब इसको मेरे को डिफाइन करना पड़ेगा with direction, speed with direction. Okay, मतलब क्या है कि यहाँ पे मेरी डायरेक्शन की कहानी आ जाएगी, और डायरेक्शन की कहानी आ जाएगी तो जो डिस्टेंस है उसको रिप्लेस कर लेगा डिस्प्लेसमेंट। भाई डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो यहाँ पे हम लोग डिस्टेंस को रिप्लेस कर देंगे किसके साथ, डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट के साथ, हाँ या ना। यहाँ पे क्या था, डिस्टेंस डिवाइड बाय टाइम, यहाँ पे क्या हो जाएगा, displacement divide by time, nothing but the net displacement to the total time. भाई नेट डिस्प्लेसमेंट क्या ही होगा, मान लो कि अगर एक बॉडी है, ये बॉडी यहाँ से यहाँ ट्रैवल हुई, ये इसका पोजीशन x1 है, ये इसका पोजीशन x2 है, तो नेट डिस्प्लेसमेंट क्या ही होगा, नेट, नेट डिस्प्लेसमेंट होगा x2 माइनस x1, हाँ या ना, इसको इससे माइनस कर दो, that is nothing but a net displacement, मतलब चेंज इन डिस्प्लेसमेंट भी हम लोग बोल सकते हैं। यहां पे हम लोग नेट डिस्प्लेसमेंट की जगह चेंज इन डिस्प्लेसमेंट भी बोल सकते हैं, that is also correct, like change in displacement with respect to time, ये भी हम लोग बोल सकते हैं। तो चेंज को हम लोग रिप्रेजेंट करने के लिए क्या यूज करते हैं, डेल यूज करते हैं। Okay, del is nothing but to represent the change, तो del x divide by del t, del x divide by del t, nothing but a change of displacement with respect to time. Unit क्या होगा, सेम चीज जो स्पीड पड़ा वही यूनिट है। ओके, डायमेंशन क्या होगा, सेम, बस फर्क क्या है, फर्क यह है कि भाई ये हम लोग विदाउट डायरेक्शन की बात करते हैं, वेलोसिटी हम लोग डायरेक्शन की बात करते हैं, मतलब नॉर्थ जा रहा है, साउथ जा रहा है, ईस्ट जा रहा है, वेस्ट जा रहा है, इतने एंगल पे जा रहा है, उतने एंगल पे जा रहा है, यहां पे डायरेक्शन का स्पेसिफिकेशन होगा ही होगा, कंपलसरी है ये चीज। बात समझ में आ गई एवरीवन, पक्का? आगे बढ़े। ओके, अब अगर हम लोग वेलोसिटी की बात करें ना, तो वेलोसिटी उतना ज्यादा काम नहीं आता जितना काम आता है हमको इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। अब इंस्टेंटेनियस का मतलब क्या होता है वो ध्यान से समझने की कोशिश करो कि क्या होता है इंस्टेंटेनियस। इंस्टेंट मतलब वहां पे जो टाइम इंटरवल होगा बहुत छोटा होगा, बहुत छोटा। मान लो कि मैंने गाड़ी स्टार्ट किया, स्टार्ट करके यहां पहुंचा, फटाक से कोई पूछ लेगा तेरा स्पीड क्या बता, भाई तेरा स्पीड क्या है बता फटाक से। टाइम इंटरवल बहुत छोटा, मतलब मान लो कि फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में मेरे को किसी ने पूछ लिया कि बता तेरा स्पीड क्या है, यस और नो, बात समझ में आ रही है? ये मेरे को क्या बता रहा है, ये तो पूरे जर्नी का स्पीड बता रहा है ना भाई। जर्नी ए से लेके जर्नी बी तक क्या स्पीड था, जर्नी ए से लेके जर्नी बी तक आ, क्या वेलोसिटी था, ये तो पूरे जर्नी का आ, ये बता रहा है ना, मेरे को स्पीड बता रहा है और वेलोसिटी बता रहा है। बट अगर कोई पूछ ले कि भाई इंस्टेंट अब भी मेरे को तेरा स्पीड क्या है बता, मान ले गाड़ी चला रहे हो, कोई बोल दिया कि स्पीड क्या है बता, तो मुझे समझ में आना चाहिए ना कि उस टाइम पे, उस टाइम पे स्पीड क्या है, मतलब टाइम इंटरवल बहुत छोटा, बहुत छोटा टाइम इंटरवल। और जब कभी भी बहुत छोटा टाइम इंटरवल होगा ना, हम लोग कहानी लेके आते हैं इंस्टेंटेनियस की, तब हम लोग इंस्टेंटेनियस से उस चीज को डिफाइन करते हैं, बात समझ लेना। Okay, when time interval is very small, when time interval is very small, तब हम लोग बात करेंगे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को। और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को कैसे डिफाइन करते हैं, the limit of, okay, the limit of rate of change of displacement with respect to time. यहां पे हम लोग लिमिट प्रोवाइड कर देते हैं। क्यों लिमिट प्रोवाइड कर देते हैं? क्योंकि भाई जो डेल टी है that tends to zero but not zero, वो टेंड्स टू जीरो है, मतलब वेरी क्लोज टू जीरो, बहुत छोटा है ना, बहुत छोटा है, तो हो सकता है 0.0001 हो बट जीरो नहीं होगा। ओके, तो वहां पे जो डेफिनेशन है that del x by del t become dx by dt, ये डिफरेंशिएशन है, इसके लिए पढ़ा था, डिफरेंशिएशन पढ़ा था ना मैथमेटिकल मेथड में, यहां के लिए पढ़ा था। अब मान लो कि कोई मेरे को बोले कि भाई डिस्प्लेसमेंट है मेरे को, okay, that displacement is given by something, कोई इक्वेशन से डिस्प्लेसमेंट गिवन है, ओके, मान लो।
In terms of time मेरे को डिस्प्लेसमेंट कुछ ऐसा गिवन है, मान लो T two square plus T, ऐसा कुछ गिवन है, और बोला कि calculate the velocity, calculate the velocity. तो वेलोसिटी क्या ही होता है, देखो जरा, वेलोसिटी होता है dx by dt, हाँ या ना? But what is x, that is d by dt। X क्या है, x देखो यार, पुट कर दो, x के जगह ये चीज पुट कर दो, क्या मिलेगा, t स्क्वायर प्लस t, हाँ या ना? अब अगर इसको डिफरेंशिएट करोगे तो याद करो डिफरेंशिएशन x रेस टू, वहां पे x कहानी पढ़े थे, यहां पे t की कहानी है, विथ रिस्पेक्ट टू टाइम हम लोग डिफरेंशिएट कर रहे हैं और कुछ नहीं, फॉर्मूला तो सेम ही लगेगा। तो यहां पे क्या हो जाएगा, फॉर्मूला याद करो, n x raise to n minus one, हाँ या ना? फॉर्मूला नहीं भूलना है। देखो मैंने बताया ना, वो चैप्टर सबसे इंपॉर्टेंट मैथमेटिकल चैप्टर, सबसे बेसिक चैप्टर है, वहां पे तुमको फिजिक्स के बहुत सारे फंडे काम पे आने वाले। तो इसको अगर डिफरेंशिएट करोगे तो क्या आएगा आंसर, अरे इसको अगर डिफरेंशिएट करोगे तो क्या आएगा, two t, and what is differentiation of t, that is one, हाँ या ना? So this is nothing but a velocity, this is nothing but a velocity. अब मेरे को अगर बोला कि भाई टाइम टू है तो टी की जगह टू पुट कर दो, बोला टाइम थ्री है टी की जगह थ्री पुट कर दो, अगर बोला टाइम फोर सेकंड है टी के जगह फोर सेकंड पुट कर दो, you will get the velocity. Okay, तो ये कब काम आता है, जब टाइम इंटरवल छोटा हो, बहुत छोटा, मतलब इंस्टेंट पे, भाई t is equal to two second पे तेरा वेलोसिटी क्या था, t is equal to three second पे तेरा वेलोसिटी क्या था, t is equal to five second पे तेरा वेलोसिटी क्या था। ओके, उस टाइम इंटरवल के लिए तेरा वेलोसिटी क्या था वो मेरे को बता। तो उसके लिए हम लोग डिफाइन करते हैं इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। मतलब इनडायरेक्टली कभी भी अगर इक्वेशन के फॉर्म में आ रहा है तो इंस्टेंटेनियस की कहानी लगेगी, ये मान के चल लो। अगर कहीं पे अगर इक्वेशन बन रहा है तो इक्वेशन के लिए इंस्टेंटेनियस की ही कहानी बैठेगी, याद रखना। क्लियर, बात समझ में आया इंस्टेंटेनियस? अब यूनिट अलग नहीं है, डायमेंशन अलग नहीं, कहानी अलग नहीं है, वही है, डेफिनेशन वही है। भाई ये है क्या डिस्प्लेसमेंट, डीएक्स है क्या, डीएक्स और डीटी है क्या? भाई डीएक्स डिस्प्लेसमेंट है, डीटी क्या है, टाइम है, दोनों सेम ही चीज है। यहां पे जो डिफाइन किया वही चीज यहां पे डिफाइन किया, बस यहां पे टाइम इंटरवल बहुत छोटा है, यहां पे टाइम इंटरवल बहुत छोटा है। क्लियर, बात समझ में आ गई सबको एवरीवन? पक्का? मेरे को एक वेलोसिटी कैलकुलेट करके दोगे? जैसे यहां पे कैलकुलेट किया सेम एक वेलोसिटी कैलकुलेट करके दो। चलो मान लो कि एक डिस्टेंस है और डिस्प्लेसमेंट है, उसका इक्वेशन गिवन है। चलो मान लो कि x equals to three t square minus t cube, ऐसा कुछ तो गिवन है, मान लो ऐसा कुछ तो गिवन है, माइनस नहीं देना प्लस दे दो, चलो प्लस दे दिया। और मेरे को बोला है find velocity, find velocity at t is equals to three second. मेरे को वेलोसिटी निकालना है कितने पे, थ्री सेकंड पे वेलोसिटी निकालना है। तो इसको क्या करो, डिफरेंशिएट कर दो। इसको डिफरेंशिएट करोगे, डिफरेंशिएट करने के बाद तुमको वेलोसिटी मिल जाएगा, और वेलोसिटी में टाइम के जगह क्या पुट कर देना है, थ्री सेकंड पुट कर देना है। Time is equals to three second, हाँ टाइम इज इक्वल्स टू, ये टाइम है, time is equals to three second. Okay clear, बात समझ में आई? ट्राई करोगे ये? क्लियर एवरीवन? ओके चलो नेक्स्ट क्वांटिटी की तरफ बढ़ते हैं।
Okay, next quantity is nothing but acceleration. Okay, next quantity is nothing but acceleration. देखो हमने डिस्प्लेसमेंट को चेंज किया, भाई डिस्प्लेसमेंट चेंज हुआ, क्या आया, क्या आया, वेलोसिटी। अब वेलोसिटी को चेंज करो, क्या मिलेगा, एक्सेलरेशन। क्या मिलेगा, acceleration. So what is acceleration? Nothing but a rate of change of velocity, या फिर change of velocity with respect to time. मतलब जैसे जैसे वेलोसिटी चेंज हो रहा है, ओके, टाइम के हिसाब से उसको हम लोग बोलेंगे एक्सेलरेशन। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक्सेलरेशन। बात समझ आ रही कि नहीं समझ आ रही? भाई जब डिस्प्लेसमेंट चेंज हुआ तो वेलोसिटी बन गया, अब वेलोसिटी चेंज होगा तो एक्सेलरेशन बन जाएगा, एक्सेलरेशन चेंज होगा तो जर्क बन जाएगा। बट जर्क हमारे टॉपिक में नहीं है। जर्क कब पढ़ोगे तुम लोग मालूम है क्या? जब तुम लोग ग्रेजुएशन करोगे, जब तुम लोग, अ, मैकेनिकल या फिर सिविल या फिर, अ, मेरे ख्याल से ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग करोगे, तो वहां पे तुम लोग ये आईसी इंजन पढ़ोगे, ओके, और वहां पे कैड कैम पढ़ोगे, ओके, वहां पे तुम लोग स्ट्रोक पढ़ोगे, वहां पे तुम लोग को जर्क का कंसेप्ट आएगा कि जर्क क्या होता है। फिलहाल हमको इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जर्क की कहानी नहीं है, तो वो लीव करो, वो छोड़ दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब यहां पे समझना क्या है कि देखो मैं कैसे पैटर्न में जा रहा हूं। भाई डिस्प्लेसमेंट चेंज किया, क्या बन गया? डिस्प्लेसमेंट चेंज करते ही क्या बन गया? वेलोसिटी। वेलोसिटी को with respect to time change कर दो, क्या बन जाएगा? एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन है क्या? एक्सेलरेशन है rate of change of velocity, या फिर उसको बोल दो change of velocity with respect to time. मान लो कि मेरे पास इनिशियल वेलोसिटी था u, इनिशियल वेलोसिटी मान लो क्या था मेरे पास u, और मान लो फाइनल वेलोसिटी क्या है, फाइनल वेलोसिटी है मेरे पास v। फाइनल वेलोसिटी क्या है v, है ना? ओके, देखो क्या हो जाएगा, चेंज निकालना है, चेंज निकालने के लिए क्या ही होगा, that is v minus u by t। Change कैसे निकालते हैं भाई, फाइनल माइनस इनिशियल, हाँ है ना, final minus initial by t, हाँ है ना, बात समझ में आ रहा है? That is nothing but acceleration. अगर इसका यूनिट डिफाइन करना रहे तो यूनिट कैसे डिफाइन करेंगे, देखो ऊपर क्या है वेलोसिटी, वेलोसिटी क्या होता है मीटर पर सेकंड, और नीचे एक और सेकंड है मतलब सेकंड स्क्वायर, तो ये इसका एसआई यूनिट आ जाएगा, ये इसका एसआई यूनिट है ये, that is metre per second square. Dimension बता दो इसका क्या हो जाएगा, एल वन ऊपर मीटर है मतलब एल वन, एम जीरो और सेकंड है ऊपर जाएगा तो T minus two, that is nothing but a dimension. हाँ या ना, बात समझ में आ रहा है कि नहीं? अब इसमें भी हम लोग डिफाइन करेंगे भाई इंस्टेंटेनियस कि क्या होता है इंस्टेंटेनियस। तो इंस्टेंटेनियस तो पता है क्या होता है, जब टाइम इंटरवल बहुत छोटा हो तो वही सेम कहानी है, when time interval is very small acceleration can be defined as a limit of Del t tends to zero मतलब very close to zero but not zero, बहुत क्लोज है जीरो से बट जीरो नहीं है। तो उसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, उसको हम लोग लिख सकते हैं डीवी बाय dt। उसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, उसको हम लोग लिख सकते हैं डीवी बाय dt, हाँ है ना। मान लो कि यहां पे मेरे को किसी ने बोल दिया सेम सेम जो यहां पे हम लोग ने ये किया था, सम सॉल्व किया था, ये मेरे को वेलोसिटी आया था। अब मेरे को अगर किसी ने बोल दिया कि भाई इसी वेलोसिटी का एक्सेलरेशन कैलकुलेट करो, इसी वेलोसिटी का क्या कैलकुलेट करो, एक्सेलरेशन कैलकुलेट करो, तो कैसे बैठेगा देखो जरा, वेलोसिटी क्या है, v is equal to two t plus one. तो जरा इसको कैलकुलेट करके देखते हैं हम लोग क्या मिलेगा। वेलोसिटी गिवन है मेरे को that is two t plus one, इसका एक्सेलरेशन निकालो तो एक्सेलरेशन क्या ही हो जाएगा, a is equals to dv by dt and what is v, v है क्या, देखो v, v है टू टी प्लस वन, हाँ या ना। डिफरेंशिएट करो इसको टाइम के साथ, क्या मिलेगा देखो जरा, टू टी तो वन हो जाएगा और ये क्या है वन जीरो, भाई वन कांस्टेंट है ना, कांस्टेंट को डिफरेंशिएट करोगे क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो प्लस जीरो, तो two plus zero is nothing but two, तो two metre per second square. Acceleration क्या आ गया मेरे को, two metre per second square. बात समझ में आ रहा है कि नहीं? मतलब अगर मेरे को डिस्प्लेसमेंट गिवन है, डिस्प्लेसमेंट को एक बार डिफरेंशिएट करूंगा क्या मिलेगा, वेलोसिटी, और उसी वेलोसिटी को वापस एक बार डिफरेंशिएट कर दूंगा क्या मिलेगा, एक्सेलरेशन। हाँ या ना? बात समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रहा है? Clear everyone? सो क्या करना है तुम लोग, ये जो ये जो होमवर्क लिया है ना भाई, इसमें एक्सेलरेशन भी निकालो, इसका एक्सेलरेशन भी मुझे चाहिए, मुझे एक्सेलरेशन भी चाहिए, मेरे को वेलोसिटी भी चाहिए और एक्सेलरेशन भी चाहिए। दोनों के लिए टाइम सेम है, दोनों के लिए टाइम कितना है, सेम, थ्री सेकंड, दोनों के लिए टाइम थ्री सेकंड है। क्लियर? ये होमवर्क है तुम लोग को। बात समझ में आ गई? Okay, this is nothing but a basic quantities, okay, to understand the motion. अगर मोशन को समझना है तो ये क्वांटिटीज को समझना पड़ेगा भाई, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, वेलोसिटी क्या होता है, ओके। और ये हम लोग काइनेमेटिक्स की बात कर रहे हैं, मतलब यहां पे हम लोग फोर्स की बात नहीं करेंगे, मोशन किसकी वजह से प्रोड्यूस हो रहा है इसकी बात नहीं करेंगे। ये चैप्टर नंबर फोर में देखेंगे जब लॉज ऑफ मोशन आएगा, ओके, मतलब वहां पे देखेंगे कि एक्चुअल में मोशन क्रिएट कौन करता है। देखो डिस्प्लेसमेंट ये सब होगा कब, जब कोई फोर्स लगाएगा। तो यहां पे काइनेमेटिक्स में हम लोग विदाउट फोर्स की बात करते हैं, यहां पे फोर्स का डिस्कशन नहीं होता। मोशन कैसे, मोशन का जो कॉज है ना वो यहां पे प्रेजेंट नहीं होता, मोशन का कॉज हम लोग यहां पे देखते ही नहीं है। ओके, बात समझ में आ रहा है? तो अगर तुमको मोशन समझना है तो कुछ बेसिक क्वांटिटीज हैं उसको समझना पड़ेगा, that is displacement, distance, speed, velocity, instantaneous velocity, instantaneous acceleration, okay, ये सारी चीजें समझना है। अगर ये चार सारी चीजें समझ गया ना तो मोशन तुमको यूं समझ जाएगा। ओके, सो क्या करो, बैठो आराम से, सारा वीडियो अच्छे से देखो, नोट्स बनाओ अपना, ओके, और समझने की कोशिश करो। और ऑब्वियसली तुमको पता है कि अगर कुछ डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स तुम्हारे पास प्रेजेंट है, ओके, मेंशन दैट डाउट, हम लोग वो नेक्स्ट लेक्चर में क्लियर कर देंगे। क्लियर? बात समझ में आ रही है सबको? टॉपिक समझ में आया सबको? बहुत बढ़िया। ओके, सो अगर टॉपिक समझ में आया सबको और वीडियो तुम लोग ने यहां तक देखा है तो ऑब्वियसली तुमको वीडियो लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। ओके, चलो, सो आज का वीडियो हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.